हेलो फ्रेंड्स, इस वीडियो में आपको सॉल्व कराऊंगा ESIC stenographer 2019 का English का क्वेश्चन पेपर। तो इसके कुछ क्वेश्चन मैंने आपको पिछले वाले वीडियोस में दे दिए थे और कुछ क्वेश्चन इस वीडियो में हम इसके सॉल्व करेंगे, ठीक है। इसमें जो है पूरे 100 क्वेश्चन आए हुए थे, तो हमने उसमें से आपको लगभग 20 क्वेश्चन सॉल्व कराए थे। ये सारे क्वेश्चन हमने इसमें कर लिए थे और इसके आगे क्वेश्चन अब हम इसमें आपको सॉल्व करवाएंगे, ठीक है। अगर आप लोगों ने उस वीडियो को नहीं देखा है तो उसको जा कर के देख लीजिए, आपको मिल जाएगा, ठीक है। यहाँ पर अब देखते हैं इसके आगे, ठीक है। इस क्वेश्चन को मैंने आपको होमवर्क के लिए दे दिया था, तो आप लोगों ने सॉल्व किया होगा, ठीक है। इसको बता देता हूँ आंसर इसमें क्या होगा। तो इसमें आपका इम्प्रूवमेंट का है, तो मस्ट बी एड्रेसिंग इमीडिएटली, ठीक है। तो आपको पता होना चाहिए कि जब आप पैसिव वॉइस बनाते हैं, जैसे कोई भी मॉडल होती है, मान लो मस्ट है यहाँ पर, तो मस्ट जैसे कोई मॉडल है, ठीक है, कोई मॉडल है तो मॉडल के बाद क्या होता है, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आती है। और जब इसको पैसिव वॉइस, अगर इसका पैसिव हम यहाँ पर बनाना चाहें तो क्या होता है, must plus be plus verb की थर्ड फॉर्म, इस तरीके से इसका पैसिव वॉइस बनता है, ठीक है। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं बी के बाद जो है वर्ब की आईएनजी फॉर्म आई हुई है, जो कि यहाँ पर रॉन्ग है। क्या होना चाहिए, यहाँ पर वर्ब की थर्ड फॉर्म होनी चाहिए। तो ऑप्शन में देखेंगे तो मस्ट बी एड्रेस्ड, ठीक है, मस्ट बी एड्रेस इसमें है मस्ट बी एड्रेस्ड अर्जेंटली और needs to be addressed immediately, ठीक है। तो ये तो होगा नहीं, मस्ट बी एड्रेस वाला तो नहीं होगा, ठीक है। और बाकी must be addressed urgently, urgently और इमीडिएटली हो सकता है यहाँ पर, ठीक है। ऑप्शन नंबर बी हो सकता है करेक्ट। और मस्ट बी जो होता है ये इक्वल टू होता है किसके, नीड के, ठीक है। तो ये भी आपका करेक्ट यहाँ पर हो सकता है, ठीक है। तो ए और बी आपका दोनों यहाँ पर करेक्ट हो सकते हैं। ऑप्शन नंबर 4 इसमें यहाँ पर करेक्ट होगा, ठीक है। ये था सेंटेंस इंप्रूवमेंट के क्वेश्चंस। आगे चलेंगे, अब जो आज के क्वेश्चन है उनको देखते हैं। तो यहाँ पर सॉल्व करेंगे इसमें। I asked him where did you live, he replied Phulera village, ठीक है। तो इसमें आपको फिल इन द ब्लैंक्स के क्वेश्चन है यहाँ पर, तो इनको आपको सॉल्व करना है। तो आप लोग जल्दी से इनको सॉल्व करें, फिर मेरे आंसर से अपना आंसर इसमें मैच करें, ठीक है। आइए देखते हैं। तो I asked him where did you live, he replied, उसने रिप्लाई किया फुलेरा विलेज, ठीक है। तो आपको प्रीपोजिशन भरना है इन, ऑन, एट और टू। तो यहाँ पर कौन सा करेक्ट प्रीपोजिशन आएगा, यहाँ पर जो करेक्ट होगा वो होगा प्रीपोजिशन एट। क्या होगा, प्रीपोजिशन एट यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट होगा और कोई भी प्रीपोजिशन यहाँ पर नहीं आएगा, ठीक है। इन जो होता है ये बड़े शहरों को बताने के लिए होता है, यहाँ पर विलेज की बात करी गई है इसलिए एट आएगा, ठीक है। चलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा आज का, और आज मैं आपको जो है एक क्लोज टेस्ट भी सॉल्व कराऊंगा, ठीक है। क्लोज टेस्ट भी आपको सॉल्व कराऊंगा जो कि कंप्रीहेंशन का पार्ट है, जिसमें ज़्यादातर स्टूडेंट्स को परेशानी होती है, ठीक है। तो उसको भी आज अच्छे से आपको समझाऊंगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन इसमें, the newest hospital building of the city at the starting of the main road, ठीक है। तो चलिए इसको यहाँ पर फिल कीजिए, यहाँ पर करेक्ट क्या होगा इसमें से, ठीक है। तो यहाँ पर देखेंगे, <clears throat> यहाँ पर हमको चाहिए क्या, यहाँ पर हमको चाहिए वर्ब, ठीक है। क्या चाहिए, वर्ब चाहिए, ठीक है। वर्ब कैसे हमको यहाँ पर भरना है, यहाँ पर हमको चाहिए वर्ब, ठीक। तो आपको पता होना चाहिए कि जब जब भी हम किसी बिल्डिंग या किसी मकान के बारे में बताते हैं कि उसके वो कहाँ पर है, उसके बारे में बताते हैं कि वो कहाँ पर है, तो उसमें हम लोग प्रेजेंट एंड डेफिनेट टेंस का प्रयोग करते हैं। किसका, प्रेजेंट एंड डेफिनेट टेंस का प्रयोग करते हैं। आप लोग इसको यहाँ पर लिख नहीं पा रहा हूँ, आप लोग समझने की कोशिश करें, ठीक है। तो प्रेजेंट एंड डेफिनेट टेंस को हम लोग यूज करते हैं बताने के लिए कि कोई चीज़ कहाँ पर स्थित है, कोई घर हो गया वो कहाँ पर स्थित है, ठीक है। तो यहाँ पर आप देखेंगे तो स्टैंड्स एक ही ऑप्शन है जो स्टैंड्स है, जो कि हमारा करेक्ट होगा। यही वर्ब की फर्स्ट फॉर्म है, क्योंकि आपको पता होना चाहिए कि जो प्रेजेंट एंड डेफिनेट टेंस है इसमें वर्ब की फर्स्ट फॉर्म का यूज होता है, सिंगुलर प्लूरल होते हैं इसमें। तो अगर सिंगुलर प्लूरल सब्जेक्ट है तो हमारा केवल वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आती है, अगर सिंगुलर होगा तो उसमें यस या ई एस लगा देंगे, क्योंकि हमारा सब्जेक्ट यहाँ पर सिंगुलर है, क्योंकि यहाँ पर क्या है, द न्यूएस्ट हॉस्पिटल बिल्डिंग, तो किसी एक बिल्डिंग की बात की जा रही है, इसलिए यहाँ पर स्टैंड्स हो जाएगा, ठीक। स्टैंड्स हमारा जो है करेक्ट आंसर यहाँ पर होगा, ठीक है। आई होप आपको समझ में आ गया होगा ये। और स्टैंडिंग अकेले नहीं आएगा, इसके साथ कोई हेल्पिंग वर्ब आनी चाहिए, वर्ब की सेकेंड फॉर्म भी नहीं आएगी, क्योंकि अभी स्थापित है वहाँ पर। स्टूड का मतलब क्या, स्थापित था, यानी कि अब गिर गई है, ठीक है। बट यहाँ पर अभी स्थापित है, इसलिए यहाँ पर स्टैंड्स ही करेक्ट ऑप्शन इसमें होगा। चलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, और एक स्टूडेंट ने कहा था कि सर थोड़ा स्पीड में पढ़ाया करें, ठीक है। तो यहाँ पर यूट्यूब में एक ऑप्शन होता है आपको स्पीड इंक्रीज़ करने का, ठीक है। अगर आपको लगता है कि मेरी स्पीड जो पढ़ाने की थोड़ा स्लो है, तो आप अपनी यहाँ की स्पीड को जो है इंक्रीज कर सकते हैं। यहाँ पर फंक्शन में दिया जाता है कि आप अपनी इस जो अपने वीडियो की स्पीड है उसको कम ज़्यादा कर सकते हैं यहाँ से, ठीक है। तो आप सेटिंग में जा कर के उसकी स्पीड जो है अपने हिसाब से मैनेज कर सकते हैं। चलिए इसमें देखते हैं, अभी थोड़ा सा कोल्ड चल रहा है तो मैं थोड़ा स्लो ही पढ़ा पाऊँगा, ठीक है, ज़्यादा स्पीड में नहीं पढ़ा सकता हूँ। नेक्स्ट यहाँ पर the C B I is already into the properly dispute angle in the case. तो चलिए इसमें सॉल्व कीजिए। और यहाँ पर आप लोग देखेंगे तो सभी क्या है, प्रोब वर्ब है। यहाँ पर यहाँ पर आपको भरना क्या है, P R O B E, ये एक वर्ब है प्रोब, ठीक है। तो इसी को आपको भरना है, इसका मतलब होता है छानबीन करना, ठीक है, किसी चीज, किसी केस की, ठीक है, इन्वेस्टिगेट करना या फिर छानबीन करना, उसको बोलते हैं प्रोब, ठीक है। तो चलिए आप लोग तो जान गए प्रोब की मीनिंग क्या होती है। अब यहाँ पर चार ऑप्शन में प्रोब दिया गया है, ठीक है। अब आपको यहाँ पर कौन सी वर्ब सुटेबल होगी आपको ये भरना है, ठीक है। केवल वर्ब की फॉर्म यहाँ पर आपको भरना है। तो आइए देखते हैं इसमें क्या होगा, आप लोगों ने कर लिया होगा, ठीक है। तो यहाँ पर सिंपल सा है, यहाँ पर आया हुआ है इज. इज क्या बता रहा है, इज के बाद जो है वर्ब की कौन सी फॉर्म आती है, वर्ब की आईएनजी फॉर्म आती है। ये प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस में होता है, ठीक है। तो वर्ब की आईएनजी फॉर्म आएगी, तो केवल एक ही ऑप्शन है, ऑप्शन नंबर दो प्रोबिंग यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट होगा, ठीक है, प्रोबिंग, ठीक है। तो प्रोब का मतलब क्या होता है, छानबीन करना, किसी चीज़ की बहुत मतलब बहुत गहराई में जा कर के छानबीन करना, उसको बोलते हैं, अ, प्रोब, ठीक है। ये समझ लीजिए कि इन्वेस्टिगेशन का थोड़ा सा अपर लेवल हो जाता है, ठीक है। जैसे एक पुलिस, पुलिस वाले भी इन्वेस्टिगेशन करते हैं और सीबीआई भी इन्वेस्टिगेशन करती है। तो सीबीआई क्या करती है, थोड़ा गहराई में जा कर के करती है, पुलिस ऊपर ऊपर करती है। तो इन्हीं में तो समझ लीजिए कि पुलिस इन्वेस्टिगेट करती है तो सीबीआई क्या करती है, प्रोब करती है, ठीक है। आगे चलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर है। अब इसमें आपको क्या करना है, तो ये भी एक तरह का जो है सेंटेंस इंप्रूवमेंट है, ठीक है। सेंटेंस इंप्रूवमेंट है, आपको इसको करना है। सेंटेंस इंप्रूवमेंट के काफ़ी क्वेश्चन आए थे कल, मैंने कल वाली वीडियो में भी आपको पाँच छः क्वेश्चन सॉल्व कराए थे, इसमें भी आपको कई क्वेश्चन सेंटेंस इंप्रूवमेंट से मिलेंगे, ठीक है। तो आपको अपना ग्रामर वाला, वोकैब वाला और कंप्रीहेंशन तीनों पार्ट को बहुत ही ज़्यादा मजबूत करके एग्जाम में जाना है, तभी आप एग्जाम में अच्छा परफॉर्म कर पाएंगे। अदरवाइज आपको प्रॉब्लम होने वाली है, क्योंकि पेपर जो है, पेपर का लेवल बहुत ज़्यादा अच्छा है यहाँ पर, ठीक है। तो आइए देखते हैं यहाँ पर भरा क्या जाएगा। In every cell of your body instead of your red blood cell exist a copy of your DNA, ठीक है। तो हमको इस वाले पार्ट में जो अंडरलाइन पार्ट है इसमें आपको इम्प्रूवमेंट करना है। ये तीन ऑप्शन दिए गए हैं, तीनों में से क्या आ सकता है, ठीक है, आपको ये बताना है। तीनों में से एक ऑप्शन सही होगा, दो ऑप्शन भर सकते हैं, तीन ऑप्शन भर सकते हैं, क्या होगा ये आपको इसमें से बताना है। और यहाँ पर पांच ऑप्शन आपको दिए गए हैं, इसमें से कौन सा करेक्ट होगा ये चूज करना है, ठीक है। तो आइए देखते हैं। तो इंस्टीड ऑफ का अगर मतलब देखें हिंदी में तो इसका मतलब होता है के अलावा। इसका मतलब क्या होता है, के अलावा, ठीक है, के अलावा। यहाँ पर लिखने में थोड़ी सी प्रॉब्लम हो जाती है इसलिए लिख नहीं पाता हूँ, ठीक है, के अलावा। और इंग्लिश में देखें तो इसका मतलब होता है इन प्लेस ऑफ, ठीक है, इन प्लेस ऑफ। तो जो इंस्टीड ऑफ होता है इसका सिंपल सा मतलब होता है कि किसी चीज़ के बदले में किसी और चीज़ को यूज करना, ठीक है, किसी चीज़ के बदले में किसी चीज़ को यूज करना उसको बोलते हैं इंस्टीड ऑफ, ठीक है, के सिवाय। और एक्सेप्ट जो होता है, एक्सेप्ट भी वही मीनिंग रखता है, ठीक है, एक्सेप्ट भी इसका मतलब होता है के अलावा, बट यहाँ पर ये किसी चीज़ के अलावा नहीं, किसी चीज़ को छोड़कर, ठीक है, किसी चीज़ को छोड़ने की बात करता है एक्सेप्ट। इसमें क्या होता है, इसमें किसी, यहाँ पर देखिए दो ऑप्शन मैंने लिखे हुए हैं, दो उदाहरण है, दो एग्जाम्पल है यहाँ पर, ठीक है। एक तो है she choose tea instead of coffee, तो उसने क्या चूज किया है, Tea instead of coffee, coffee के स्थान पर चाय को चुना है, ठीक है। तो उसने कॉफ़ी के स्थान पर चाय लिया है, ठीक है। तो उसने क्या है, बदल दिया है, अदला बदली इसमें कर रहे हैं कि कॉफ़ी नहीं लिया उसने, कॉफ़ी के स्थान पर उसने चाय मांगा है। जबकि अगर दूसरा ऑप्शन देखें तो take all the fruits except apple and banana, इसमें कहा गया है कि बनाना और एप्पल को छोड़ करके आप सारे फ्रूट ले लीजिए, ठीक है। बनाना और एप्पल को छोड़ करके आप सारे फ्रूट ले लीजिए। तो यहाँ पर क्या था, यहाँ पर उसके बदले में, किसी चीज़ के बदले में आया था, बट एक्सेप्ट क्या होता है, उसको छोड़ करके बात करता है, ठीक है। दोनों का मतलब हिंदी में एक जैसा होता है, के अलावा या फिर के बावजूद, ठीक है। तो यहाँ पर जो है इंस्टीड आप बिल्कुल गलत लगा हुआ है, यहाँ पर हमको चाहिए क्या, एक्सेप्ट की मीनिंग चाहिए। Every cell of your body except your red blood cell, ठीक है। तो आपका जो बॉडी का प्रत्येक सेल है आरबीसी को छोड़ करके, ठीक है, आरबीसी को छोड़ करके, तो यहाँ पर एक्सेप्ट आपका करेक्ट होगा, ऑप्शन नंबर सेकंड। और अगर बात करें इसमें विथ द एक्सेप्शंस आप, और ये है विथ द एक्सेप्शन ऑफ, ठीक है। तो in every cell of your body instead of exceptions of exception of, ठीक है। तो यहाँ पर ये तो प्लूरल है, प्लूरल नहीं होगा, ये भी आपका करेक्ट होगा विथ द एक्सेप्शन ऑफ, इसको भी एक्सेप्ट, इसका भी मतलब क्या होता है, एक्सेप्ट ही होता है, ठीक है। तो ये दो ऑप्शन यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट होंगे। तो ऑप्शन नंबर टू और थ्री, टू और थ्री जहाँ पर है वही हमारा करेक्ट होगा। ऑप्शन नंबर चार हमारा जो है बिल्कुल यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। इस तरीके से आपको करना है, ठीक है। तो आप लोग समझ गए होंगे कि यहाँ पर सेंटेंस क्या बनेगा, in every cell of your body except your red blood cell, ठीक है, आरबीसी, ठीक है। और दूसरा क्या है, in every cell of your body with the exception of your RBC, ठीक है। तो ये होगा। और आपको दोनों में फ़र्क जो है डिफरेंट क्या है, इनको याद रखना है कि इंस्टीड ऑफ और एक्सेप्ट में क्या डिफरेंस होता है, इसको यहाँ पर क्लियर कर लेना है और दोनों एग्जाम्पल अपने साथ लिख लेना वहाँ पर, ठीक है। इसका मतलब होता है इन प्लेस आप किसी चीज़ के स्थान पर, और एक्सेप्ट का मतलब क्या होता है, किसी चीज़ के अलावा, ठीक है, किसी चीज़ को छोड़ करके, ठीक है। आगे चलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, she hates everybody and everything which remind her of her mistakes. तो चलिए इसमें सॉल्व करते हैं। आप लोग कोशिश करें इसको सॉल्व करने की, चाहे वीडियो पॉज करके आप लोग इसको सॉल्व करें, बट आप लोग इसको जो है सॉल्व करने की कोशिश ज़रूर करें, ठीक है। तो आइए देखते हैं यहाँ पर करेक्ट क्या होगा। She hates everybody and everything which reminds her of her mistake. तो आपको ध्यान रखना है कि अगर दो चीज़ें एंड से जुड़ी हों, ठीक है, और दोनों अलग-अलग चीज़ों के बारे में बात की, यानी कि एक लिविंग चीज़ है, एक नॉन लिविंग चीज़ है, ठीक है। एवरीथिंग मतलब क्या है, किसी वस्तु के बारे में बात करी जा रही है, और एवरीबडी मतलब पर्सन के बारे में बात की जा रही है, ठीक है। तो यहाँ पर जो रिलेटिव प्रोनाउन होता है उसको हम केवल दैट का यूज करते हैं, ना कि विच का। यहाँ पर क्या होगा, करेक्ट जो रिलेटिव प्रोनाउन आता है वो आता है दैट। कब? जब दोनों चीज़ें अलग-अलग हों, ठीक है, एंड से जुड़ी हों और अलग-अलग हों। अगर केवल प-, यहाँ पर जो पर्सन होता तो उसके लिए अलग हम यहाँ पर यूज करते, अगर कोई थिंग है तो विच भी हो सकता था, दैट भी हो सकता था, बट यहाँ पर दोनों अलग-अलग चीज़ें हैं तो केवल हम लोग यहाँ पर दैट का ही यूज करते हैं, ठीक है। तो ऑप्शन में देखेंगे दैट रिमाइंड्स हर आपका बिल्कुल करेक्ट यहाँ पर हो जाएगा, ठीक है, that reminds her option number 3। तो इसमें देखेंगे ऑप्शन नंबर 2 यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट होगा, ठीक है। ये आपके ऑप्शन नहीं है, ये आपको चूज़ करना है तीनों में से कौन सा करेक्ट होगा, ठीक है। बाकी ऑप्शन यहाँ पर दिए गए हैं तो इसमें से ऑप्शन नंबर 2 बिल्कुल करेक्ट होगा, ओनली 3 इज करेक्ट, ठीक है। चलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है आज का, इसमें देखेंगे every teacher at this college is determined to do their best for the glorious prospect of the college, ठीक है। तो चलिए इसको भी इम्प्रूव करें, यहाँ पर कोई एरर हो तो करेक्ट करें इसको, अदरवाइज नो करेक्शन रिक्वायर्ड होगा फिर, ठीक है। तो आइए देखते हैं क्या होगा यहाँ पर। Every teacher at this college is determined to do their best for the, ठीक है। तो एरर तो है इसमें, आप लोगों को इसमें पहचाने की एरर क्या है, ठीक है। तो चलिए मैं बताता हूँ इसमें एरर क्या है। यहाँ पर देखिए आया है एवरी टीचर, ठीक है, एवरी टीचर, एवरी टीचर का मतलब क्या है कि सिंगुलर हो गया है, ठीक है। ये सिंगुलर बता रहा है, जब भी एवरी या फिर ईच लगा होता है तो वहाँ पर सिंगुलर बना देता है। तो यहाँ पर ये क्या है, सिंगुलर है हमारा, ठीक है। और जब सिंगुलर है तो उसके आगे आने वाली जो वर्ब होंगी, जो भी प्रोनाउन होते हैं, वो भी सभी के का क्या होते हैं, सिंगुलर ही यूज होते हैं। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं आया है प्रोनाउन दियर, ठीक है, दियर प्रोनाउन आया है जो कि रॉन्ग है, रॉन्ग है। यहाँ पर होना क्या चाहिए, यहाँ पर हिज होना चाहिए, ठीक है, यहाँ पर होना चाहिए हिज। दियर जो होता है प्लूरल के लिए आता है, दे का दे का होता है, ठीक है, पजेसिव केस, और हिज जो है ही का पजेसिव केस होता है, सिंगुलर में यूज होता है, ठीक है। तो यहाँ पर हिज जो है हमारा करेक्ट होना चाहिए। तो ऑप्शन में देखेंगे to do his best for the, ठीक है, यही वाला आपका करेक्ट होगा ऑप्शन नंबर सेकंड, यानी कि इसमें देखेंगे तो ऑप्शन नंबर 1 जो है हमारा बिल्कुल करेक्ट होगा यहाँ पर, ठीक है, ऑप्शन नंबर 1 ही ठीक होगा, बाकी सभी रॉन्ग है, ठीक है। तो यहाँ पर आपको ध्यान रखना है ईच मतलब एवरी टीचर आया है, एवरी टीचर के अकॉर्डिंग यहाँ पर देख सकते हैं वर्ब कैसी आई हुई है, सिंगुलर वर्ब भी आई हुई है और आगे जो भी प्रोनाउन आएगा वो भी सिंगुलर ही आएगा, ठीक है। आई होप आप लोगों को ये समझ में आ गया होगा। चलेंगे आगे, यहाँ पर देखेंगे क्या करना है। तो Lisa watched the two of them sensing that there was something none of them wanted to mention, ठीक है। तो ये भी काफ़ी आसान है, आप लोग सॉल्व करने की कोशिश करें इसमें। तो देखते हैं यहाँ पर यहाँ पर देखिए आया है नन ऑफ देम, ठीक है, नन ऑफ देम, और यहाँ पर बात जो है Lisa was the two of them, ठीक है, यहाँ पर दो चीज़ों की बात की जा रही है, ठीक है, बात किसकी की जा रही है, दो चीज़ों की, और यूज हुआ है नन का। तो आपको ध्यान रखना है जब नन और एक वर्ड होता है, एक होता है नन और एक वर्ड होता है नीदर, ठीक है, एक वर्ड क्या होता है, नीदर होता है। तो न नीदर जो होता है दो चीज़ों के लिए यूज होता है और नन जो होता है दो से अधिक चीज़ों के लिए यूज होता है, ठीक है। तो आपको इसको ध्यान रखना है। दो नीदर का मतलब होता है दो में से कोई नहीं, ठीक है, नीदर का मतलब क्या होता है, दो में से कोई भी नहीं, और नन का मतलब होता है दो, मतलब दो से अधिक में से कोई नहीं, ठीक है, दो से अधिक में से कोई नहीं, और नीदर मतलब दो में से कोई नहीं, ठीक है। तो यहाँ पर जो है करेक्ट होगा हमारा नीदर आना चाहिए नन के स्थान पर, तो नीदर ऑफ देम यही वाला हमारा करेक्ट होगा, ऑप्शन नंबर थ्री, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर टू इसमें करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। ऑप्शन नंबर जो हम लगाएंगे वो होगा two, only option three is correct, ठीक है। और यहाँ पर कुछ और बात करें, जैसे आया है ईदर, ठीक है, तो ईदर क्या होता है, ईदर जो होता है ये भी दो के लिए आता है, दो में से कोई एक, ठीक है। ईदर का मतलब क्या होता है, दो में से कोई एक, और नीदर में तक क्या होता है, दो में से कोई नहीं, ठीक है। आगे चलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट यहाँ पर the term populism which acquired considerable currency these days and is widely used to describe a distinctive mode of politics, ठीक है। तो चलिए यहाँ पर आप लोग इसको जो है इम्प्रूव करने की कोशिश करें, ठीक है। तो देखते हैं यहाँ पर करेक्ट क्या होगा। The term populism which acquired considerable, ठीक है, तो यहाँ पर जो है हमारी वर्ब आनी चाहिए, यहाँ पर वर्ब नहीं है, ठीक है, यहाँ पर ये विच नहीं आएगा, यहाँ पर हमको वर्ब लगाना पड़ेगा हैज़, ठीक है, वर्ब होनी चाहिए, जो हेल्पिंग वर्ब है वो आएगी हैज़, ठीक है, हैज़ एक्वायर्ड कंसीडरेबल। तो ऑप्शन में चलेंगे तो ऑप्शन नंबर सेकंड यानी कि ऑप्शन नंबर वन इसमें जो है करेक्ट होगा, only second is correct, has आएगा, हैज़ एक्वायर्ड अ कंसीडरेबल, ठीक है, क्योंकि जब भी पास्ट में यहाँ पर देख सकते हैं currency these days and is widely use to describe a distinctive mode of politics, ठीक है। तो जब भी पास्ट में कोई काम हुआ हो और उसका प्रभाव भी प्रेजेंट में हो तो वहाँ पर हम लोग किसका यूज करते हैं, प्रेजेंट परफेक्ट टेंस का यूज करते हैं। तो यहाँ पर प्रेजेंट परफेक्ट टेंस ही यूज होगा, ठीक है, ये बीच जो है यहाँ पर गलत लगा हुआ। आगे चलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा this is not the first time, ये भी एक तरीके का क्या है इसमें जो है इम्प्रूवमेंट है, ठीक है, इसमें भी इम्प्रूवमेंट है, ये भी इम्प्रूवमेंट वाले क्वेश्चन है। ये जो, ये वाले जो क्वेश्चन थे, जो पिछले क्वेश्चन थे, ये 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 क्वेश्चन थोड़ा अलग टाइप के थे क्योंकि इसमें तीन ऑप्शन दिए गए थे और तीन में से एक भी करेक्ट हो सकता था, दो भी यहाँ पर हो सकते थे और तीनों भी हो सकते थे, ठीक है। और ये जो क्वेश्चन है इसमें आपके पास पांच ही ऑप्शन है, ठीक है, इसमें से कोई एक ही ऑप्शन करेक्ट होगा यहाँ पर, ठीक है। तो देखते हैं इसमें, this is not the first time the minister's name has came up in this controversial ideal. काफ़ी ज़्यादा आसान क्वेश्चन है, ठीक है, सबसे आसान क्वेश्चन है। अब आप लोगों के ऊपर डिपेंड करता है कि आप लोगों का जो है कंसेप्ट कितना ज़्यादा क्लियर है, ठीक है। तो चलिए आप लोग इसको सॉल्व करें यहाँ पर। तो देखते हैं यहाँ पर करेक्ट क्या होगा। यहाँ पर <coughs> सॉरी, तो यहाँ पर जो है बहुत ही सिंपल सी एरर है। यहाँ पर जो, अ, इसकी जो, जो कम होता है, इसके तीनों फॉर्म कौन-कौन सी होती हैं, कम होता है, ठीक है, यहाँ पर लिख नहीं पाता हूँ, कम, केम और कम, ठीक है। तीनों फॉर्म कौन कौन सी होती है, कम होता है, केम होता है, फिर से कम हो जाता है, ठीक है। तो फर्स्ट फॉर्म और थर्ड फॉर्म तीनों दोनों क्या होती हैं, सेम होती हैं, केवल बीच वाली फॉर्म जो है अलग होती है। यहाँ पर आप लोग जानते हैं कि हैज के बाद क्या आना चाहिए, वर्ब की थर्ड फॉर्म आनी चाहिए, जबकि केम क्या है, ये वर्ब की सेकंड फॉर्म है, ठीक है। वो क्या है, वर्ब की सेकंड फॉर्म है, होनी क्या चाहिए, वर्ब की थर्ड फॉर्म, कम यहाँ पर करेक्ट होना चाहिए। तो ऑप्शन में देखेंगे हैज़ कम अप, ठीक है, तो सेकंड ऑप्शन यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। चलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, the teenagers vandalise the statue without thought about the repercussions, ठीक है। तो चलिए इसको सॉल्व करें आप लोग। वेंडलाइज का मतलब होता है तोड़ फोड़ करना, ठीक है, तोड़ फोड़ करना, क्षति पहुंचाना, बर्बाद करना। और जो रिपरकशन है इसका मतलब होता है कि नतीजा, ठीक है, नतीजों पर पहुंचना है, प्रभाव, नतीजा, ठीक है। तो चलिए आप लोग इसको सॉल्व करें, यहाँ पर क्या होगा करेक्ट। तो यहाँ पर देखेंगे करेक्ट क्या होगा, तो state without, state without think, state, statue है क्या, statue without had been thinking, statue without thinking, statue without a think. तो ऑप्शन नंबर तीन यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट होगा, ठीक है। क्यों करेक्ट होगा ऑप्शन नंबर तीन, क्योंकि आपको ध्यान रखना है कि कुछ प्रीपोजिशन होते हैं जिनके बाद हमेशा और हमेशा जीरंड आता है। कुछ प्रीपोजिशन ऐसे होते हैं जिनके बाद हमेशा जीरंड का यूज होता है। अब ये कुछ प्रीपोजिशन यहाँ पर आपको मैंने दे दिए हैं, ठीक है। कौन-कौन से, about, after, apart from, because of, before, by, in, in spite of, instead of, on और विदाउट। ये कुछ प्रीपोजिशन होते हैं जिनके बाद हमेशा जीरंड आता है। ये मैंने ऐसे ही यहाँ पर इसकी जो है इसको सजाने के लिए नहीं लिखा है, ठीक है, इसको इसलिए लिखा है ताकि इसको आप लोग अपनी कॉपी पर नोट करें और इसको ध्यान रखें, ठीक है। तो आप लोगों को इसको लिखना है अपनी कॉपी पर, ठीक है। तो विदाउट यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं विदाउट भी आया है, तो विदाउट क्या होता है, इसके बाद जो है वर्ब की आईएनजी फॉर्म आएगी। तो इनको आपको ध्यान रखना है कि कुछ प्रीपोजिशन होते हैं जिनके बाद हमेशा जीरंड, जीरंड बोले तो वर्ब की आईएनजी फॉर्म आती है, ठीक है। ये जो है कुछ वर्ड लिखे हुए हैं, इनको आपको लिख लेना है। चलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन पर। अब यहाँ पर आपको क्या करना है, sentence that stands must opposite of the highlighted, ठीक है। तो आपको अपोजिट मीनिंग इसमें बताना है, ठीक है। ये जो हाईलाइटेड वर्ड है इसमें, ये जो हाईलाइटेड वर्ड है इसका आपको अपोजिट मीनिंग बताना है, ठीक है। और चलिए एक चीज़ और बता देता हूँ आपको, एक होता है ये वाला अपोजिट और एक होता है ए वाला अपोजिट, ठीक है। एक ए से शुरू होता है अपोजिट, ठीक है। एक अपोजिट जो होता है ए से शुरू होता है और एक अपोजिट जो होता है ओ से शुरू होता है। एग्जाम में कई बार पूछा जाता है ये, ठीक है। तो इसका मतलब होता है ये वाला जो ए से शुरू होता है अपोजिट, इसका मतलब होता है उपयुक्त। क्या होता है? उपयुक्त होता है। और इसका मतलब आप लोग जानते हैं उल्टा होता है, ठीक है। तो चलिए फिलहाल यहाँ पर इसका जो है अपोजिट आपको बताना है कि होगा क्या। तो इरोड का मतलब आपको पता होगा तभी आप लोग इसका बता पाएंगे करेक्ट क्या होता है। तो इरोड मतलब होता क्या है, इसका मतलब होता है नष्ट करना। इरोड मतलब क्या होता है? नष्ट करना, ठीक। लिख लेना यहाँ पर आप लोग, नष्ट करना होता है इसका मतलब, या फिर ख़त्म करना, खा जाना, नष्ट करना, ठीक है। तो चलिए इसमें देखते हैं करेक्ट क्या होगा। तो फर्स्ट में आपको ऐसा पढ़ने की नीड नहीं है, ठीक, चाहे तो पढ़ लीजिए, बट आपको पढ़ने की नीड नहीं है। अगर आपको केवल इसी वर्ड का जो है मतलब पता है तब आप इसको आसानी से निकाल लेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर बताना है, तो कोरोडेड एक वर्ड है, एक है एनिहिलेटेड, क्लीन्ड, फोर्टिफाइड और पेंटेड, ठीक है। तो इरोड मतलब होता है नष्ट करना और फोर्टिफाइड जो होता है, फोर्टिफाइड का मतलब होता है मजबूत बनाना। क्या होता है? मजबूत बनाना। तो ये ऑप्शन नंबर चार हमारा करेक्ट अपोजिट मीनिंग हो जाएगा, ठीक है। इरोड मतलब नष्ट करना, फोर्टिफाई मतलब होता है मजबूत बनाना। और जो <clears throat> आगे चलेंगे इसमें, और यहाँ पर जो कोरोड है, कोरोड का मतलब होता है खुरेचना। क्या होता है? खुरेचना होता है, इसको मतलब नष्ट करना है एक तरीके से, ठीक है। आगे चलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन पर। अभी देखिए ये वाले क्वेश्चन आए हुए हैं, इस तरीके के भी क्वेश्चन आए हुए हैं आपके एग्जाम में। इसमें क्या करना है, यहाँ पर दो कॉलम दिए गए हैं, ये पहला कॉलम है, ठीक है, और ये है आपका सेकंड कॉलम, ठीक है। तो इसमें आपको मैच करना है, ठीक है। मैच करना है किस हिसाब से, यहाँ पर दिया गया है कि identify the correct pair of synonyms और antonyms from the given table. तो या तो आपको सिनोनिम का पेयर फाइंड करना है या फिर एंटोनिम का, ठीक है। मतलब कि इसमें से ये पांच ऑप्शन आपके पास दिए गए हैं और पांचों में से एक ऑप्शन करेक्ट है। करेक्ट कैसे है, या तो वो दोनों जैसे बी और एफ हैं तो या तो ये दोनों बी एफ आपस में क्या है, सिनोनिम है या फिर एंटोनिम है, ठीक है। तो सिनोनिम के बेस पर या फिर एंटोनिम के बेस पर करेक्ट कुछ भी हो सकता है, ठीक है।
आई होप आप लोगों को समझ में आ गया होगा, ठीक है। तो अब इसको सॉल्व करते हैं। तो ईगर यहाँ पर ऑप्शन पे चलेंगे, ठीक है, सबसे अच्छा ऑप्शन है, ठीक है, ऑप्शन पे चलते हैं। सबसे पहले बी का एफ से मैच किया गया है, बी एफ, ठीक है। तो एडमिट सफिशियंट, ठीक है, एडमिट और सफिशियंट, एडमिट का मतलब होता है सहमत होना, सफिशियंट मतलब होता है पर्याप्त, ठीक है। तो ना तो दोनों अपोजिट हैं ना ही सिनोनिम है, ठीक है, तो ये तो नहीं होगा। ए ई देखते हैं, ईगर, ईगर मतलब होता है उत्सुक और डिवोटेड मतलब, डिवोटेड मतलब होता है श्रद्धालु भक्त, ठीक है। तो ये भी ना तो अपोजिट है ना ही कुछ है। इसमें चलेंगे प्लेसिड, ठीक है, और सी का डी से, ठीक है, प्लेसिड, प्लेसिड मतलब होता है शांत और काम का मतलब भी होता है शांत, ठीक है। ये वाला आपका मैच कर जाएगा, सी के साथ डी का मैच बनेगा यहाँ पर काम। प्लेसिड मतलब होता है शांत और काम मतलब भी होता है शांत। तो ऑप्शन नंबर तीन यहाँ पर जो है करेक्ट होगा, ठीक है, ऑप्शन नंबर तीन यहाँ पर करेक्ट होगा, प्लेसिड के साथ काम का जो है सिनोनिम बन जाएगा, ठीक है। यहाँ पर ध्यान रखना एंटोनिम का भी पेयर हो सकता है, तो एंटोनिम वाला भी करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। एक ही आपका करेक्ट मिलेगा, या तो वो सिनोनिम होगा या फिर एंटोनिम होगा। तो यहाँ पर हमको सिनोनिम मिल गया, यही हमारा करेक्ट है। आप चाहे आगे के ऑप्शन चेक ही नहीं करना है हमको, चाहे वो करेक्ट हो चाहे ना करेक्ट हो, ठीक है। करेक्ट होंगे तो हमारा जो है एक नंबर बढ़ जाएगा एग्जाम में, ठीक, क्योंकि क्वेश्चन रॉन्ग हो जाएगा फिर, ठीक है। तो एक ही ऑप्शन है जो हमारा करेक्ट है। आगे चलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, यहाँ पर आपको क्या करना है, ये भी वही क्वेश्चन है, सिनोनिम और एंटोनिम इसमें फाइंड करना है, ठीक है। मुझे लगता है कि आप लोगों को समझ में नहीं आया कि इसमें करना क्या है, ठीक है। ये जो दोनों कॉलम दिए गए हैं और यहाँ पर ऑप्शन को आपको देखना है, ठीक है। ये दोनों ऑप्शन में थे या तो कोई सिनोनिम को मैच करेगा या फिर कोई एंटोनिम को मैच करेगा, ठीक है। वही हमारा करेक्ट आंसर होगा, या तो सिनोनिम होना चाहिए या फिर एंटोनिम होना चाहिए, ठीक है। ए को एफ से मैच करते हैं, देखते हैं साइट और कोट, ठीक है। तो साइट मतलब होता है कहना, कोट मतलब होता है उद्धरण करना, ठीक है। तो दोनों बिल्कुल सही है, दोनों सिनोनिम है, ये ऑप्शन हो जाएगा, ठीक है। यही ऑप्शन आपका करेक्ट होगा, ऑप्शन नंबर वन, ठीक है। साइट मतलब होता है कहना और कोट मतलब होता है किसी चीज़ का उद्धरण करना, यानी कि बार बार कहना, ठीक, जैसे कोई मंत्र का जाप करते रहना, उद्धरण करना, ठीक है। तो यही आपका करेक्ट होगा यहाँ पर, दोनों क्या है, सिनोनिम है आपस में। आगे चलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन पर। अब इसमें आपको आगे जाने की ज़रूरत है ही नहीं, क्योंकि पहला ऑप्शन हमारा जो है करेक्ट मिल गया, अब हमको आगे पढ़ने की इसमें नीड नहीं है, ठीक है। चलेंगे आगे नेक्स्ट क्वेश्चन पर। अब यहाँ पर आपको ये भी वही क्वेश्चन है, तो देखते हैं बी एफ, बी को एफ से मैच करते हैं, बाउंटीफुल, बाउंटीफुल मतलब होता है प्रचुर मात्रा में, और स्कैर्स, स्कैर्स मतलब होता है कमी, ठीक है। प्रचुर का उल्टा होता है कमी, ठीक है, बिल्कुल सही है, ये भी हमारा मैच हो जाएगा, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर वन इसमें करेक्ट हो जाएगा। बाउंटीफुल मतलब होता है प्रचुर और स्कैर्स मतलब होता है कमी, तो दोनों क्या है, अपोजिट है। तो दो क्वेश्चन में हमको सिनोनिम मिले, इसमें हमको अपोजिट मिला, तो यही हमारा जो है करेक्ट यहाँ पर हो जाएगा, क्योंकि आपको या तो सिनोनिम या फिर एंटोनिम का पेयर बनाना है। आगे चलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन पर।
अब जो है नेक्स्ट क्वेश्चन है, ये भी एक तरीके का भाई कॉलम वाला है, ठीक है, बहुत ही डिफरेंट टाइप के क्वेश्चन इसमें पूछे गए हैं। अब यहाँ पर डायरेक्शन के लिए आप लोग इतना पूरा पढ़ सकते हैं, ठीक है, ये डायरेक्शन इतना बड़ा पूरा दिया गया है, मैं इसको आपको समझा देता हूँ कि इसमें करना क्या है। इसमें भी आपको कॉलम एक कॉलम दो दिया गया है, इसमें आपको मैच करना है सेंटेंस को, ठीक है, कि कौन सा सेंटेंस पूरा बनेगा। ऑप्शन देखेंगे, सी ई को मिलाने पर सेंटेंस पूरा होगा कि ए डी को मिलाने पर सेंटेंस पूरा होगा, बी एफ को और बी ई को, कौन सा सेंटेंस पूरा बनेगा। जो सेंटेंस हमारा पूरा बन जाएगा मैच करने पर वही हमारा आंसर करेक्ट होगा यहाँ पर, ठीक है। तो चलिए देखते हैं, सी ई को मैच करते हैं। सी ई स्पीक लेस और एंड लिसन मोर, बिल्कुल सही है। ये हमारा जो है क्या है, एक फ्रेज है, speak less and listen more, ठीक है, कम बोलो और ज़्यादा सुनो, ठीक है, ज़्यादा सुनो और कम बोलो, ठीक है, बिल्कुल सही है, यही हमारा मैच होगा। जब मैच हो गया तो ऑप्शन नंबर वन इसमें करेक्ट हो गया। आगे आपको चेक करने की ज़रूरत नहीं है, फिर भी यहाँ पर बता देता हूँ कि ए डी, जैसे ए और डी को मैच करें तो they dug up incredible after the rain, तो ये भी, ये तो होगा नहीं कुछ, दोनों सेंटेंस बिल्कुल अलग-अलग बातें कर रहे हैं, ठीक है, जबकि सेंटेंस क्या होता है पूरा मिलना चाहिए कि उससे सम, उसी वही होना चाहिए, ठीक है। एक सेंटेंस के पार्ट समझ लो दिए गए हैं, एक आधा सेंटेंस इधर है आधा सेंटेंस इधर है, उसको मिला करके पूरा सेंटेंस बनाना है इसमें, ठीक है। तो यहाँ पर केवल यही मैच करेगा और कोई भी मैच नहीं करेगा। आगे चलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन पर। अब चलिए आपका आ गया है ये क्लोज टेस्ट, ठीक है। तो क्लोज टेस्ट को आपको अच्छे से करना है। टाइम जो है आपका उनतीस, आधा घंटा हो गया है, ठीक है। तो चलिए थोड़ी देर और इसको देखते हैं, इसको सॉल्व करते हैं थोड़ा फास्ट। प्राइम मिनिस्टर, आप लोग वीडियो को पॉज करके इसको एक बार पूरा पढ़ सकते हैं, ठीक है। आपको जो है अपना कंप्रीहेंशन भी अच्छा करके जाना है एग्जाम के अंदर, ठीक है। तो आप लोग जो है थोड़ा दो चार लाइन जो है डेली पढ़ा करें, रीडिंग करें, ठीक है। चलिए इसमें देखते हैं, प्राइम मिनिस्टर जस्टिन ट्रूडो, यानी जस्टिन ट्रूडो पढ़ सकते हो। Justin Trudeau is to ease Canada's border restrictions for travellers who have been fully vaccinated against COVID nineteen, ठीक है। तो prime minister Justin Trudeau is preparing exciting pacifying growing, ठीक है, to ease Canada's border restriction for travellers who have been fully vaccinated against COVID nineteen. तो यहाँ पर आपको भरना है, तो प्रिपेयरिंग आपका करेक्ट ऑप्शन होगा इसमें, प्रिपेयरिंग, ठीक है। जो प्राइम मिनिस्टर जस्टिन ट्रूडो हैं वो प्रिपेयर कर रहे हैं टू एस, ठीक है, यानी कि छूट देने के लिए, आराम देने के लिए कनाडाज बॉर्डर रिस्ट्रिक्शन, जो कनाडा के बॉर्डर को रिस्ट्रिक्शन है उसमें छूट देने के लिए for travellers who have been fully vaccinated against COVID nineteen, उन ट्रेवलर्स के लिए, उन यात्रियों के लिए जो पूरी तरह से कोविड नाइन्टीन से क्या है, वैक्सीनेटेड है, ठीक है। आगे चलेंगे अकॉर्ड, आगे चलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन पर। बाकी यहाँ पर एक्साइटिंग जो होता है, इस एक्साइटिंग मतलब उत्साहित करने वाला, पैसिफाइंग मतलब होता है शांत करने वाला, और ग्रोविंग ग्रो करने वाला, ठीक है, आगे बढ़ने वाला, फलना फूलना। आगे चलेंगे इसमें According to people familiar with the discussion, the government is crafting plan to the current 14 days isolation period for border crossers who had two vaccine doses, said the people speaking on condition they not be identified. ठीक है, तो यहाँ पर क्या बात कर रहा है, the government is crafting plan to current 14 days isolation, ठीक है, period for border cross who have two vaccine doses. तो जिन्होंने दो वैक्सीन डोजेज लगाई हुई हैं, ठीक है, जिनके, जिन भी ट्रेवलर्स के दो वैक्सीन डोज लग चुकी हैं, उनको यहाँ पर कुछ करने की बात कर रहा है, ठीक है, जो कि चौथा दिन को आइसोलेशन दिया गया है, उसमें कुछ करने की कोशिश कर रहा है, टाइटन स्टीफन लिमिट लूजन, ठीक है, तो उसमें ढील देने की बात कर रहा है, ठीक है, जिनको जो दो, दो डोज लग गई हैं कोविड की, उनके जो है जो चौदह दिन का आइसोलेशन है उसमें थोड़ी सी ढील देने की बात कर रहे हैं, ठीक है। बाकी टाइटन स्टीफन दोनों का सेम मतलब होता है, और लिमिट, लिमिट मतलब लिमिट करना किसी चीज़ का, और टाइटन और स्टीफन दोनों सेम मीनिंग रखते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर जो है आपका क्या हो रहा है कि जिनको दो डबल वैक्सीन की डोजेज लग चुकी हैं उनको थोड़ा सा ढील देगा, ठीक है। आगे चलेंगे, travellers Canada would still be, आगे नेक्स्ट स्लाइड पर कहाँ पर थे इसमें speaking, travellers Canada would still be tested for the virus may be required to quarantine for a shorter period, ठीक है। तो travellers welcoming, wandering, entering, invading, ठीक है, इंटरिंग आपका करेक्ट होगा। ट्रेवलर्स इंटरिंग, जो यात्री इंटर कर रहे हैं कनाडा में, ठीक है, would still be tested for the virus and may be required to quarantine for a shorter period, उनको जो है थोड़े कम समय के लिए जो है क्वारंटाइन किया जाएगा, ठीक है, जो लोग कनाडा में इंटर कर रहे हैं, ठीक है, तो यहाँ पर इंटरिंग आपका करेक्ट होगा, बाकी वेलकमिंग नहीं होगा। वांडरिंग, वांडर मतलब होता है घुमंतु, ठीक है, और इन्वेड मतलब होता है आक्रमण करना, ठीक है। चलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इसमें देखेंगे ऑप्शन नंबर चार में यहाँ पर भरना है, तो shorter period, the plan is expected to be announced within days. जो प्लान है उनका, ये जो प्लान था पूरा छूट वगैरह देने की, उसको जो है announced within, within days, कुछ दिनों में जो है अनाउंस किए जाने की संभावना है, ठीक है। Though the timing could shift according to the people, it is not clear when the challenge, uh, changes would be और whether Canada will open up its border to non US travellers at the same time, ठीक है। तो it is not clear when the changes would be, ये क्लियर नहीं है कि जो चेंजेस हैं उनके साथ क्या होगा, Disregarded, implemented, neglected, ignored, ठीक है। इम्प्लीमेंटेड आपका करेक्ट होगा यहाँ पर, इम्प्लीमेंटेड। जो चेंजेस हैं वो कब लागू होंगे ये अभी पता नहीं है, ठीक है। इट इज़ नॉट क्लियर, या क्लियर नहीं है कि जो चेंजेस हैं वो कब से लागू होंगे। इम्प्लीमेंट का मतलब क्या होता है, लागू होना, ठीक, लागू करना। और whether Canada people open up its border to non US traveller at the same time, और जो है कब जो है कनाडा जो है अपने बॉर्डर को ओपन करेगा नॉन यूएस ट्रेवलर के लिए। आगे चलेंगे, बाकी नेग्लेक्ट और इग्नोर दोनों अलग हैं, यहाँ पर चलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट है इसमें, उसके बाद some time pressure has been on the Canadian and US governments to relax restriction that have been in place since March of the of last year, ठीक है। तो प्रेशर्स हैज़ बीन, यहाँ पर आपको भरना है ग्रोविंग, लिसनिंग, डिक्रीजिंग, नेग्लेक्टिंग, ठीक है। तो यहाँ पर आप लोग इससे भी एलिमिनेट कर सकते हैं ऑप्शन को कि लिसनिंग, लिसन मतलब कम करना, डिक्रीजिंग ये भी कम करना, नेग्लेक्टिंग ये भी एक तरीके से वही सेम मीनिंग रख रहा है। तो तीनों तो लगभग सेम मीनिंग रख रहे हैं, तो एक ही ऑप्शन बचा है ग्रोविंग, ठीक है। तो ये हमारा जो है करेक्ट होगा यहाँ पर। प्रेशर जो है has been growing on the Canadian and US government, जो प्रेशर वो बढ़ता जा रहा है कनाडियन और यूएस गवर्नमेंट के बीच में, ठीक है। आगे चलेंगे और इसके बाद इतने ही ऑप्शन मिले थे। छठवां जो है यहाँ पर जो छठवां नंबर क्वेश्चन है ये हमको नहीं मिला, ठीक है। छः नंबर क्वेश्चन जो है हमको नहीं मिला है, तो इसमें आपको नहीं सॉल्व कराएंगे, यहाँ पर पता नहीं क्या होगा, उसके ऑप्शन नहीं मिल पाए, ठीक है। तो उसके लिए आप लोगों से सॉरी, ठीक है। बाकी आगे क्वेश्चन इसमें सॉल्व करते हैं, आप लोग इसको पूरा एक बार अच्छे से पढ़ लेना, इसको सॉल्व करना, ठीक है, बैठ के। आगे चलेंगे। अब यहाँ पर आपको क्या करना है, और ये आज का जो है लास्ट क्वेश्चन है, तो आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि अगर आपने चैनल नहीं सब्सक्राइब किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना और वीडियो को अपने फ्रेंड्स के साथ जितना हो सके प्लीज़ शेयर ज़रूर करना, ठीक है। इसमें आपको जो है सेम मीनिंग बताना है, यानी कि आपको सिनोनिम बताना है, ठीक है। तो चलिए आपके ऊपर छोड़ देते हैं ये वाला क्वेश्चन, इस क्वेश्चन को आपके ऊपर छोड़ देते हैं, आपको कमेंट करके बता देना है। नेक्स्ट वीडियो में फिर इसको हम सॉल्व कराएंगे, ठीक है। जैसा पिछले वीडियो में हमने आपको एक होमवर्क दिया था, इसको भी होमवर्क दे देते हैं, ठीक है। और इसकी पीडीएफ जो है आप लोग डाउनलोड कर लेना, ये वाली जो पूरी पीडीएफ है आपको टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगी, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, वहाँ से जा कर के ज्वाइन कर लेना और ये पूरी पीडीएफ आपको मिल जाएगी। आगे के जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, अभी इसमें और भी बहुत सारे क्वेश्चन हैं, अभी आधे क्वेश्चन हुए हैं, ठीक है। तो वो क्वेश्चन हम आपको आगे वाले वीडियोज़ में सॉल्व कराएंगे, ठीक है। Thank you friends, all the best.